तो चली दोस्तों आज की डिनर की प्रिपरेशन कर लेते हैं, आज हम बनाएंगे एक मसाला, वो भी बहुत टेस्टी बनाएंगे कुछ टूरिस्ट के साथ, पर टेस्ट के साथ कोई कमप्रमेंस नहीं है यहां पर, तो चलते हैं सुरकते, मैं यहां पर एक प्यान में ले रही तेल, इसे अब अच्छे से गरम करने के बाद मेहां थोड़ा चाशी और ब्लाक रेजन को तो फ्राइ कर रही हूं, आप चाहिए तो प्लेन मला खिश्मीस भी ले सकते हैं, एक में कभी इस तरह के से काजू और खिश्मीस टाल करते हैं, बोकुत ही ज़दा टेस्टी लगत अब हम इसमें डालते ही थोड़ा सा हल्दी, ध्यान डेकना हल्दी आप लास में डालना नहीं तो हल्दी जल सकता है, और लो फ्लेम पे ही इसे आप कूक करना, और उसके बाद अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा और सरसों का तेल, इसे अचे से गरम होने के लिए मसाला में में आपर तेजपता, ठालचीनी, लॉंग, छोटी लाइची, भडी लाइची ले रही हूं, दिस सेकेंड के लिए लो फ्लेम पे इसे थोड़ा सा भून लेते हैं, इसका अच्छा सा खुस्बू आने तक, इसमें से एक अच्छा सा प्यारा सा खुस्बू आज़ इसमें डालेंगे, एक मेडियम साइस प्याज को हमने चट करके हैंपर डाल रहे हैं, प्याज थोड़ी तर भूनने के पात गोल्डन ब्राउन जोग हो जाए, इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून अध्रक लेशन का पेस्ट, पेस्ट को अच्छे से भूनना बहुत ही जरुरी होता है क्योंकि उसका जो एक रॉसमेल होता है वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कारी में, इसलिए हम इसे अच्छे से भून रहे हैं, पांच मिंट के बाद हम क्या करेंगे इसमें डालेंगे, एक मीडियम साइस टमाटर को चट करके इसमें आठ कर लेते ही, और टमाटर के साथ तो नमक बहुत ज़्यदा जरुरी होता है, नमक डालकर इसे हम लोग लेंपे कुक होने के लिए चोड़ देते ही, उसी बीच हम हमारा मसालों को भी रड़ी कर लेंगे, मेहाँ पर दो टेबल स्पून ले रहे हूं दही, और इसे अच्छे से फैटने के यह मैं टाल सेक तो यही नहीं के चिकेन मसाला से छिकेन में डालता है, आप एक करी में भी डाल सेकते हो, और बहुत अच्छा टेस्ट भी देता है। यहा हम पर और एक सिक्रेटा इंग्रिदेट से बहे है बेसन, मेहाँ पर एक टी स्पून के करी भुना हुआ भुत भुन मसाला बना कर रखेते हैं पेश्ट उसे हम डाल देते हैं इसमें हम थोड़ा सा पानी आड़ करके इसमें डाल देंगे और इसे हम कंटिनियूसली स्टर करते जाएंगे जब तक यह अच्छे से डिजर्फ ना हो जाए आप इसका प्यारा सा कलर देख से तो अभी यह प्रपली कुक नहीं हुआ है जब यह प्रपर कुक हो जाएने उसके पात आप देखना इसका इतना प्यारा सुंदर कलर आएगा ना देखते ही खाने कर लिए मन करेंगा तो हम क्या करेंगे ना लो फ्रेम पे इसे हम पांच मिनित के लिए कुक होने के लिए छोड़ देते हैं आपर क्या करेंगे जो हमने पटाटो को फ्राइ करके रखे थे उसी पटाटो को हम इसमें आठ करेंगे क्योंकि पटाटो कच्छा था इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है इसलिए में पहले से ही पटाटो को आठ करेंगे मसालों के साथ और इसे हम कवर करके कुक होने के करें घूर दे देिखेंगे उसके बात इसे स्टर कर देगे अपको ननभी सींस में पसंदे मुझे चरण बताने दोस्तों क्या आपको भी एक खाना पसंद है और आपको भी पसंद है एक खाना कभी इस तरीके से एक बना कर तो देखिए इसका तेस्ट आपको बहुत पसंद आएका जब मसालों से ओल सेपरेट हना सुरू हो चाहे ना तब हम इसमें आड़ करेंगे एक और खिश्मिश काजु चो हमने फ्राइ करके रखे थे इसे आड़ करने के पाथ इसे हम अ पर पसंद आएना दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना है यहां पर और एक टुइस चाने वाला है इसमें और क्या चीज़ मिला है जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाए तो आप आगे दिखिए आपको जरूर पता चलीगा इसमें बहुत सिक्राइब चीज़ यह है कि मैं हां पर एक टेबल स्पून मिल्क पाउडर गरम पानी में डालकर इसे मिक्स करने के पाद ही इसमें थोड़ा थोड़ा करके आड़ करूंगी इसे हमाचे से मिक्स करते जाएंगे फिर से उस पानी हो जाएता है बिना क्रीम यूजुकिये ग्रेफी का टेक्स्च्च जबहुत ही जड़ा क्रिमी हो जाता है ग्रेफी में तीखा के साथ तोड़ा सा स्वीट पान भी आता है जो कि बहुत ज़ड़ा अच्छा लगता है और इसे हम कभर करके दो मिनिट के लिए छोड़ेते इ इतना अच्छा प्यारा कलर आया है ना आपको देखते ही भूख लग चाएगा और इतना टेस्टी लगता है आप दो की जगा चार पराठे खाएंगे चलते हैं प्लेटिंग करने के लिए हमारा डिनर बे बिलकुल डेड़ी है और इसके आगे तो सारे रिस्टोरेंट वाले आप दो की जगा चार पराठे खाएंगे इसके साथ आप थोड़ा सा अनियन और लेमन ले लेना इसके साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा चाता है एक बाद जरू ट्राइ करना थैंक्स पर वाची में चैनल